अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, REVIEW EXERCISE-8 का क्वेश्चन नंबर 8 है। इसमें हमें तीन साइड्स गिवन हैं और हमने एंगल फाइंड आउट करना है। तीनों साइड्स की लेंथ है ए ए है 17 सेंटीमीटर, बी 15 सेंटीमीटर और c 8 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि ये जो लेंथ्स हैं, आया कि ये राइट triangle की लेंथ है या कि जो triangle है वो राइट नहीं है। तो चेक करने के लिए हम यहाँ पर लिखते हैं बाय Pythagoras Theorem, क्योंकि Pythagoras Theorem जो है ये राइट triangle पर अप्लाई होता है और Pythagoras Theorem के मुताबिक वो लेंथ जो सबसे बड़ी हो उसका स्क्वायर बाकी जो छोटी दो साइड्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल आता है। तो यहाँ पर क्योंकि सबसे बड़ी साइड है ए, तो ए का स्क्वायर आना चाहिए बी के स्क्वायर और सी के स्क्वायर के सम के। तो ए की जगह हम लिखते हैं 17, 17 का square is equal to B की जगह 15 का स्क्वायर और सी की जगह 8 का स्क्वायर। तो 17 का स्क्वायर 289, इसी तरह हमारे पास 15 का स्क्वायर आ जाएगा 225 और 8 का स्क्वायर आ जाएगा 64। तो 289 इज इक्वल टू, इन दोनों को ऐड किया तो 289, दोनों साइड्स इक्वल आ गई। चुनांचे ए बी सी जो हैं ये लेंथ्स हैं, are lengths of a right triangle, ये राइट triangle की लेंथ्स हैं। अब हम यहाँ पर राइट triangle ड्रॉ करते हैं। सबसे बड़ी लेंथ क्योंकि ए है तो ए को हम हाइपोटेनस के तौर पर लेंगे, A is equal to 17 centimetre और बाकी दो साइड्स को हम लेंथ्स के अकॉर्डिंग लिख लेते हैं। बी है 15 सेंटीमीटर और सी है 8 सेंटीमीटर। और ए के सामने कैप्स में ए लिखते हैं, ये 90 डिग्री है। बी के सामने कैप्स में बी लिखते हैं और सी के सामने कैप्स में सी लिखते हैं। अब हमने गिवन था हमें कि हम फाइंड आउट करें एंगल बी, तो एंगल बी फाइंड आउट करने के लिए हम कोई भी Trigonometric Ratio ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम साइन लेते हैं तो साइन बी के लिए हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर साइन होता है परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनस। एंगल जो होता है उसके साथ वाली साइड को हम बेस कहते हैं, जो एडजेसेंट साइड होती है, और एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर कहलाती है और 90 डिग्री के सामने वाली साइड हाइपोटेनस कहलाती है। तो साइन बी आ जाएगा हमारे पास, अ, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस जो कि 17 है। तो बी अगर हम फाइंड आउट करते हैं तो साइन उस तरफ जाके साइन इनवर्स बन जाएगा 15 ओवर 17। तो साइन इनवर्स लिखने के लिए कैलकुलेटर पर आप शिफ्ट प्रेस करेंगे, उसके बाद जिस बटन के ऊपर साइन है उसको प्रेस करेंगे तो साइन इनवर्स लिखा हुआ आएगा। उसके आगे आपने कुछ कैलकुलेटर्स पर ब्रैकेट ऑलरेडी आ जाती है, अगर नहीं आती तो आपने ये ब्रैकेट लगानी है, उसके अंदर 15 डिवाइडेड बाय 17, फिर ब्रैकेट को क्लोज करना है, इक्वल का बटन प्रेस करना है, तो आपके पास आ जाएगा 61.9। अप टू सो ऑन आगे भी आएंगे तो आपने इसको राउंड ऑफ करके 61.9 डिग्री लिख देना है, क्योंकि आपने राउंड ऑफ किया है तो यहाँ पर इक्वल की बजाय आप अप्रोक्सीमेट का सिंबल यूज करेंगे। तो इस तरह मेजर एंगल बी आपने 61.9 डिग्री जो है वो इसका आंसर हमने फाइंड आउट कर लिया। अब देखें ये हम साइन के अलावा कोई और Trigonometric Ratio भी यूज कर सकते थे। क्वेश्चन यहाँ तक आपका कंप्लीट हो चुका है, जस्ट समझाने के लिए आगे आपको बता रहा हूं। अगर हम कॉस लेते, कॉस बी, तो फिर क्या होना था, फिर ये होना था बेस ओवर हाइपोटेनस आना था 8 ओवर 17। तो b is equal to cos, उधर जाके cos इनवर्स 8 ओवर 17। फिर उसी तरह आपने शिफ्ट प्रेस करके कॉस को प्रेस करना था, कॉस वाले बटन को, तो कॉस इनवर्स आ जाता। और फिर आप ब्रैकेट उसी तरह डालते, ब्रैकेट डाल के 8 डिवाइडेड बाय 17 ब्रैकेट क्लोज करते, तो यहाँ पर भी 61.9 डिग्री ही आना था। और ये भी आपने राउंड ऑफ करना था तो यहाँ पर भी इसी तरह का ही सिंबल आ जाना था। तो देखें इस तरह भी हमारे पास वही आंसर निकला, इस तरह भी हमारे पास कॉस लेने से भी वही आंसर हमारे पास आया है। इसे अगर हम टैन ले लेते, टैन बी, तो आप कोई भी Trigonometric Ratio यूज कर सकते हैं। यहाँ पर ये लाजमी नहीं है आप साइन ही लें या कॉस ही लें या टैन ही लें, रट्टा लगाने की जरूरत नहीं। आप कोई भी Trigonometric Ratio यूज करते हैं जिसमें ये हमारे पास एंगल बी आ रहा हो तो हम, अ, इजीली उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब टैन बी क्या होगा, परपेंडिकुलर बाय बेस, टैन होता है परपेंडिकुलर बाय बेस, तो b is equal to tangent inverse 15 ओवर एट। तो यहाँ पर इसको भी राउंड ऑफ करके आप लिखेंगे। उसी तरह टेन को प्रेस करेंगे तो शिफ्ट दबा के टेन को प्रेस करेंगे टेन इनवर्स आ जाएगा। ब्रैकेट यूज करके इक्वल का बटन प्रेस करेंगे तो 61.9 डिग्री आ जाएगा। तो आपने इन तीनों में से कोई एक करना है, ये कर लें या ये कर लें या ये कर लें, लाजमी नहीं है कुछ की बुक्स वगैरह पर कॉज वगैरह लिखा होता है, कुछ पर साइन, तो आपने याद नहीं रखना कि हमने यही पर्टिकुलर Trigonometric Ratio लेनी है, आप कोई भी Trigonometric Ratio ले सकते हैं। तो इस तरह ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया।